प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे maritime zones के बारे में या समुद्रों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सीमा का निर्धारण कैसे किया जाता है। तो दोस्तों, सीमा के निर्धारण की बात जब करी जाती है तो सबसे पहले रेफरेंस लिया जाता है UNCLOS का, जिसका फुल फॉर्म है United Nations Convention on Law of the Sea, जो कि बना 1982 में। तो 1982 में UNCLOS आया और UNCLOS आया कैसे? एक इंटरनेशनल कन्वेंशन हुई और उस कन्वेंशन में कुछ रूल्स डिसाइड किए गए, एक रेशनल फ्रेमवर्क बनाया गया कि ओशंस की जो बाउंड्रीज हैं वो कैसे होंगी। मतलब कि जो कंट्रीज coastal कंट्रीज हैं जिनके पास तटरेखा है, उनकी जो maritime boundary है वो कैसे डिसाइड करी जाएगी। और उसके बाद इस पर एक जनरल एग्रीमेंट बना कि कुछ जोन्स बना करके, कुछ maritime spaces को निर्धारित करके उसके आधार पर maritime Boundaries बनाई जाएंगी। और यह काफी तार्किक था, इसलिए यह सारे मेंबर कंट्रीज ने एक्सेप्ट करा। तो दोस्तों, अकॉर्डिंग टू UNCLOS जो ओशंस हैं उनको फाइव जोन्स में डिवाइड किया गया। मतलब जो coastal कंट्रीज हैं, जैसे मैं इंडिया की बात करूं, आप यहां पर देख सकते हैं, तो इंडिया के एक तरफ है अरेबियन सी और दूसरी तरफ है बे ऑफ बंगाल या बंगाल की खाड़ी। तो इंडिया का जो मैरीटाइम बॉर्डर है वो कैसे निर्धारित होगा, क्योंकि यह एक coastal कंट्री है या कोई और कंट्री हो, लेट्स से जैसे चाइना है या साउथ अफ्रीका है, तो इन सारी कंट्रीज की जो coastal Boundaries हैं वो कैसे निर्धारित होंगी, उसको UNCLOS ने डिसाइड करा। और UNCLOS ने फाइव जोन्स में वाटर को coastal रीजन से बाहर की तरफ वाटर्स को फाइव maritime zones में डिवाइड करके फिर इस चीज को स्पेसिफाई किया। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि UNCLOS के अकॉर्डिंग फाइव जोन्स जो हैं वो कौन-कौन सी हैं। Internal water, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone and high sea. मैं हिंदी में कहूं तो आंतरिक सागर, ये तटीय सागर, ये संक्रमणीय सागर या संक्रमण क्षेत्र, ये Exclusive Economic Zone मतलब विशेष आर्थिक क्षेत्र, और हाई सी का मतलब गहरे आंतरिक सागर। तो मित्रों, ये जो फाइव जोन्स हैं ये coastal एरिया से शुरू होती हैं और बाहर की तरफ ऐसे बढ़ती हुई जाती हैं। जैसे मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं, जैसे आप मानिए कि इंडिया में जो चिल्का है, पुलिकट लेक्स हैं, ये ईस्ट coastal रीजन की तरफ हैं। तो एक जो बाहर की तरफ सबसे बाहर निकला हुआ लैंड होता है, वहां पर एक बेसलाइन मान ली जाती है, वहां से एक सीधी रेखा खींची जाती है, जैसे मैं अभी खींच रहा हूं। जैसे ये क्या हो गई, ये एक बेसलाइन हो गई जो इंडिया के coastal रीजन को टच कर रही है।
मित्रों, तो इस बेस लाइन के अंदर जो भी सी आएगा, जैसे अब ये जैसे चिल्का लेक आ गई, पुलीकट लेक आ गई, जो भी लेक्स आएंगी इनको इंटरनल वाटर्स या आंतरिक सी के रूप में कंसीडर किया जाएगा। तो मतलब कि जो लैंड एरिया होता है, लैंड एरिया से लगी हुई जो वाटर बॉडीज होती हैं, जो अंदर लैंड की तरफ होती हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, उनको इंटरनल वाटर्स बोला जाता है या आंतरिक सागर बोला जाता है। उसके बाद यहाँ से आगे की तरफ जो तटीय क्षेत्रों से लगा हुआ सी होता है या ओशन होता है या वाटर होता है, उसको बोला जाता है Territorial Sea. तो आप यहाँ देख सकते हैं इंटरनल वाटर के बाद जो दूसरी लेयर होगी वो Territorial Sea होगी। अभी मैं इसको आपको और कलरफुल पिक्चर्स के माध्यम से दिखाऊंगा, पर अभी यहाँ पर आप समझ लीजिए। इस Territorial Sea के बाद जो अगली जोन होगी, मतलब जो तटीय क्षेत्रों से बाहर का पानी होगा, उसको बोला जाता है Contiguous Zone. और इसमें एक डिस्टेंस स्पेसिफाई किया गया है कि जो, अ, अ, Territorial Sea होंगे, जो Contiguous Zone होंगे, वो कितने डिस्टेंस पर होंगे, और जहां पर Contiguous Zone खत्म होती है, जैसे 200 नॉटिकल माइल तक आपका होता है Exclusive Economic Zone, और 200 नॉटिकल माइल जब डिस्टेंस coastal एरिया से खत्म हो जाता है, उसके बाद शुरू हो जाता है हाई सी। तो दोस्तों जो हाई सी वाला रीजन है वो एकदम से इंटरनेशनल वाटर हो जाता है। यहाँ से स्टेट, मतलब हाई सी में स्टेट का कोई भी कंट्रोल नहीं रहता है, नेशनल ज्यूरिसडिक्शन के एकदम बाहर होते हैं। तो ऐसे ही Coastal Boundaries डिटरमाइन करी गई UNCLOS के द्वारा। UNCLOS ने बहुत ही रेशनल तरीके से ये सारी चीजें करी और उसने बताया कि जैसे जैसे स्टेट्स के, अ, coastal रीजन से दूर जाते जाते हैं, वैसे ही जो अधिकार होते हैं उनमें कमी आती जाती है coastal कंट्रीज के लिए। तो अब और इसके साथ ही इसने बहुत सारे jurisdictional rights की भी बात करी कि किस तरीके से राइट्स जो होंगे वो कम होते जाएंगे बाहर की तरफ, हाई सी में सारे राइट्स खत्म हो जाते हैं। तो जो UNCLOS का ये डिस्ट्रीब्यूशन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा, जा सकता है। अब I hope आपको शॉर्ट में यहाँ पर समझ में आ गया होगा। अब आइए इसको हम लोग देखते हैं थोड़ा सा पिक्चर्स के थ्रू स्क्रीन पर कि किस तरीके से ये बाउंड्रीज डिसाइडेड हैं। मित्रों, अब आप इस इमेज में आराम से देख सकते हैं कि किस तरीके से internal waters, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone और हाई सी का डिवीजन है।
मैं अगर आपको सबसे पहले बताऊं कि इंटरनल वाटर्स क्या हैं और बेस लाइन क्या होती है, तो जब मैंने पिछला एग्जाम्पल दिया था इंडिया का, उसी तरीके से आप समझ सकते हैं। जैसे ये सपोज आप मान लीजिए कोई लैंड एरिया है और ये सबसे बाहर की तरफ निकला हुआ लैंड मास है और इसके इधर साइड में क्या है, ओसेंस हैं। तो जो सबसे बाहर की तरफ निकला हुआ लैंड एरिया होगा या कोई स्ट्रिप ऑफ लैंड होगी, वहां से एक इमेजिनरी लाइन खींच ली जाएगी और इस लाइन को बोल दिया जाएगा बेस लाइन। जैसे ये जो लाइन अभी मैंने ड्रॉ करी है ये बेस लाइन हो गई और इस बेस लाइन के अंदर की तरफ जो यहाँ पर पानी भरा होगा, जो यहाँ पर पानी भरा होगा, मतलब मैं आपको इसको येलो कलर से दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ आप मान लीजिए पानी भरा हुआ है, तो ये जो अंदर की तरफ पानी भरा हुआ होगा इसको बोला जाएगा इंटरनल वाटर्स। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक बेस लाइन है, बेस लाइन से अंदर की तरफ जो एकदम लैंड के अंदर अंदर है वाटर, इसको बोला जाएगा इंटरनल वाटर या आंतरिक सी, जैसे मैंने चिल्का और पुलिकट का एग्जाम्पल दिया था। इसके बाद इस बेस लाइन के बाद जो एरिया होगा, जो वाटर होगा, कोस्टल एरिया को लेकर के जो पानी भरा होगा, जहां पर बीचेस वगैरह होते हैं, ये सब Territorial Sea के अंतर्गत आते हैं। और ये जो तटीय सागर होते हैं इनको बोला जाता है ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक एक्सटेंडेड होते हैं। वन नॉटिकल माइल में वन पॉइंट एट किलोमीटर लगभग डिस्टेंस होता है, एक नॉटिकल माइल वन पॉइंट एट किलोमीटर के बराबर होता है। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Territorial Sea ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक होता है और जहां पर ये ट्वेल्व नॉटिकल माइल खत्म होता है वहां पर Territorial Sea को खत्म मान लिया जाता है। उसके साथ लगा हुआ होता है Contiguous Zone. तो बोला यह जाता है कि बेस लाइन से 24 नॉटिकल माइल तक जो जोन होती है उसको Contiguous Zone या संक्रमण क्षेत्र बोला जाता है। तो Territorial Sea और Contiguous Zone आपस में ओवरलैप करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद 24 नॉटिकल माइल पे Contiguous Zone को खत्म मान लिया जाता है और फिर 200 नॉटिकल माइल तक, जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, उसको माना जाता है Exclusive Economic Zone. ये नीचे येलो कलर में लैंड एरिया है और ऊपर ये ब्लू कलर में ओसेंस हैं। तो ओसेंस में ट्वेंटी टू हंड्रेड नॉटिकल माइल तक मान लिया जाता है Exclusive Economic Zone या विशेष आर्थिक क्षेत्र, और 200 नॉटिकल माइल के बाद हाई सी शुरू हो जाता है, ओसेंस शुरू हो जाते हैं। तो मित्रों इस तरीके से जो डिवीजन है वो है। अब इसमें क्या है कि जैसे कोई स्टेट है या कोई कंट्री है, जिनको मैं कहूँ, मान लीजिए यहाँ पर कोई कंट्री है जहां पर मैं सी लिख रहा हूँ, ये इसका इंटरनल वाटर हो गया, इसका Territorial Sea हो गया। अब दोस्तों यहाँ से आप देखेंगे कंट्री की सोवरेंटी जो होगी वो बाहर की तरफ कम होती जाएगी। सोवरेंटी का मतलब यह है कि उसके जो अधिकार होंगे वो बाहर की तरफ कम होते जाएंगे। जैसे इंटरनल वाटर्स जो हैं, यहाँ पर सारे के सारे अधिकार जो हैं वो वैसे ही रहेंगे जैसे लैंड पर अधिकार हैं। यहाँ जो मर्जी चाहे कर सकते हैं, जो भी गवर्नमेंट होगी या जिस जो भी स्टेट कंट्रोल्ड होगा। यहाँ पर इंटरनल वाटर्स के बाद आपका आता है Territorial Sea. Territorial Sea भी मोर और लेस वैसे ही है जैसे इंटरनल वाटर्स में अधिकार होते हैं, वैसे Territorial Sea में भी अधिकार होते हैं। मतलब यहाँ पर नेविगेशन वगैरह किया जा सकता है, रिक्रिएशन किया जा सकता है और उसके बाद एक्सप्लोरेशन किया जा सकता है। मतलब ऊपर से लेकर के, स्पेस से लेकर के, वाटर से लेकर के सी बेड तक कहीं भी कुछ भी करने का अधिकार स्टेट को होता है। और इसके बाद का जो ये जोन होता है Contiguous Zone, ये बीच का रीजन होता है जहां से कस्टम ड्यूटी वगैरह ली जाती है। मतलब ये हाईली मिलिटराइज्ड ट्रांजिशन जोन होता है। अगर कहीं भी किसी भी कंट्री की शिप आ रही है ट्रेड करने के लिए तो उसको यहाँ पर एंट्री करने की परमिशन नहीं होती है Contiguous Zone में। यहाँ पर मिलिट्री नेवी होती है, आई मीन टू से, और उससे कांटेक्ट करके ही उसको इसके आसपास आना होता है और फिर तभी ट्रेड मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट वगैरह हो सकते हैं। तो ये हाईली मिलिटराइज्ड जोन होती है, जो Contiguous Zone होती है। यहाँ से कस्टम ड्यूटीज वगैरह ली जाती हैं और ज़्यादातर जो सिटीजन्स भी होते हैं कंट्रीज़ के, उनको यहाँ से बाहर जाने के लिए परमिशन लेनी होती है, क्योंकि उसके बाद धीरे-धीरे जो आप नेशनल jurisdiction से बाहर जाने लगते हैं। तो इस तरीके से ये एरिया Contiguous Zone जो है हाईली मिलिटराइज्ड जोन होती है, लेकिन यहाँ पर भी लगभग कंट्री के अधिकार रहते हैं। आ, मतलब सिटीजन्स के राइट्स थोड़ा सा कम हो जाते हैं, लेकिन कंट्री चाहे जो गवर्नमेंट है तो यहाँ पर एक्सप्लोरेशंस वगैरह कर सकती है, आर्टिफिशियल आइलैंड वगैरह भी बना सकती है, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। इसके बाद 24 नॉटिकल माइल के बाद का जो जोन होता है ये होता है Exclusive Economic Zone, और ये एरिया बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि जो भी वर्ल्ड ट्रेड वगैरह होता है ज़्यादातर वो यहाँ से होता है। तो ये इकोनॉमिक चीज़ों के लिए मतलब आर्थिक मामलों के लिए ये बहुत ही अच्छा क्षेत्र है और इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर भी कंट्रीज के पास काफ़ी सारे राइट्स होते हैं, जैसे कि उसको एक्सप्लोरेशन के लिए, साइंटिफिक रिसर्चेस के लिए राइट्स होते हैं, कुछ भी लिविंग या नॉन लिविंग रिसोर्सेज हैं यहाँ पर जो है उनको मैनेज करने के राइट्स होते हैं, या जैसे कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है वहाँ पर कोई चीज़ अवेलेबल है तो उसको उनको निकालना है तो उसके लिए भी कंट्रीज़ के पास राइट्स होते हैं। तो कुल मिलाकर के इकोनॉमिक रूप से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट जोन है। साइंटिफिक रिसर्चेज वगैरह ज़्यादातर इन सारे रीजन्स में करी जाती हैं क्योंकि ये कहीं ना कहीं नेशनल jurisdiction में आ जाता है। बट इसके बाद वाला जो एरिया होता है 200 नॉटिकल माइल के बाद जो पानी होता है उसको हाई सी कंसीडर किया जाता है और यह इंटरनेशनल वाटर हो जाता है। यहाँ पर कंट्री को भी उस प्रकार से परमिशन नहीं होती है, मतलब मनमाने ढंग से कार्य नहीं कर सकता है। यहाँ पर नेशनल ज्यूरिसडिक्शन से बाहर हो जाता है। यहाँ से जो दूसरे कंट्रीज के शिप वगैरह हैं वो आराम से पास हो सकती हैं, ट्रेड रूट्स वगैरह जो है वो फॉलो कर सकती हैं। मतलब कि कुल मिलाकर के यहाँ से कोई अगर दूसरे कंट्री की शिप जा रही है तो कभी भी coastal जो कंट्री है उसको ऐतराज़ नहीं होगा। लेकिन जब वो Exclusive Economic Zone में घुसती है तो इसका मतलब क्या है कि धीरे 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 वो कंट्री के पास आ रही है, तो यहाँ जो मिलिट्री है Contiguous Zone में वो उन पर नज़र रख सकती है। अगर ट्रेड के लिए आ रहे हैं तो कम्युनिकेट करके आएंगे, इस तरीके से वो आ सकते हैं। मतलब ये कह सकते हैं जो इनोसेंट पैसेज पासेज होता है, अगर आप ट्रेड के लिए जो है वो इधर से आसपास से गुजरना चाहते हैं तो आप आराम से जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आप आर्म्ड व्हीकल लेकर के या आर्म्ड शिप लेकर के आते हैं तो तुरंत Contiguous Zone में जो मिलिट्री होती है वो एतराज़ करेगी और आपको जो है वो पास नहीं करने दिया जाएगा। ठीक है, अटैक भी हो सकता है शिप पे। तो मतलब कुल मिलाकर के जो है इस तरीके से जो maritime zones हैं वो डिवाइड करी गई हैं UNCLOS के अनुसार, और ये एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज के लिए इतना ही, इसको और डिटेल में करेंगे। Internal water, territorial sea, contiguous zone, high sea, इन सब को जो है वो काफ़ी डिटेल में करेंगे आगे आने वाले वीडियोस में। फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you very much. और हाँ, वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you guys.